नमस्कार, आज हम देखेंगे कि group या channel में आने वाले क्विज़ में हम kaise पार्टिसिपेट करते हैं। तो पहले देखते हैं कि यहाँ पर जो क्विज़ है, ये देखिए, वो किस पर है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जनरल नॉलेज का क्विज़ है, यानी कि जनरल नॉलेज पे आप बेस्ड ये क्विज़ है। फिर इसमें कितने क्वेश्चन हैं इसकी जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगी कि इसमें एक क्वेश्चन है और इसका समय कितना दिया गया है, इसका समय पाँच मिनट दिया गया है। तो ये चार आपको इसमें पता चलता है, ये चार चीज़ें कि ये क्विज़ किससे रिलेटेड है, जनरल नॉलेज से, इसमें कितने क्वेश्चन हैं, एक क्वेश्चन है, कितने मिनट का है, फाइव मिनट में ये आपको कंप्लीट करना पड़ेगा वरना ये टाइम आउट हो जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ पर और चीज़ें दी हुई हैं उसके नीचे कि स्टार्ट this quiz, हमें अभी इसी पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करके हम नेक्स्ट, नेक्स्ट में चले जाएंगे। और फिर इसके बाद दिया हुआ है स्टार्ट क्विज़ इन group, यानी कि ये ही क्विज़ आप दूसरे group में भी स्टार्ट कर सकते हैं और इस क्विज़ को आप शेयर भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर स्टार्ट this quiz पर क्लिक करेंगे। स्टार्ट this quiz मैंने क्लिक किया है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है get ready for this quiz, यानी कि आप इस क्विज़ के लिए रेडी हो जाए जिसका नाम है जनरल नॉलेज। और उसके बाद इसमें दिखा रहा है कि एक क्वेश्चन है, पाँच मिनट आपको समय मिलेगा, ठीक है, और जो वोटिंग होगी वो विजिबल होगी, ठीक है, किसको, क्विज आंसर ऑनर को, क्विज ऑनर को, यानी कि जिसने ये क्विज़ बनाया है उसको वो वोट्स हैं जो विजिबल होंगे, यानी कि उनको दिखेंगे, ठीक है। अब नीचे दिया है press the button below when you are ready, यानी कि जो नीचे बटन दिया गया है जिसमें लिखा है I am ready, इस पर आप क्लिक कर लें और या फिर यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक कर लें तो आपका क्विज स्टार्ट हो जाएगा। तो हम चलिए स्टार्ट इस पे I am ready पे क्लिक करते हैं। I am ready तो स्टार्ट हो रहा है टू वन, ये टाइमिंग स्टार्ट हो रहा है, गो, यानी कि अब आपके पास पाँच मिनट का समय है। तो यहाँ पर क्वेश्चन है who is president of India, यानी कि इंडिया के प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति कौन है। तो आपको यहाँ पर चार, चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये आपका प्रश्न हो गया और इसके बाद इसके ये चार ऑप्शन हो गए, रामनाथ कोविंद, अब्दुल कलाम, नरेंद्र मोदी या शिवराज सिंह चौहान। तो इनमें से ये जो राउंड राउंड ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से किसी एक ऑप्शन को आपको क्लिक करना है जिससे आपको पता चलेगा, जिससे आप उस क्विज में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। तो चलिए हम क्या कहते हैं इसमें से एक जो सही आंसर है, जैसे कि सब लोग जानते हैं कि इसके प्रेसिडेंट कौन है, रामनाथ कोविंद, अभी इंडिया के करंट प्रेसिडेंट। तो हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये क्विज कंप्लीट हो गया। और अब ये आया है कि आपने कितने करेक्ट आंसर दिए हैं, करेक्ट आंसर आपने जो दिए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें करेक्ट आंसर आपने दिया है एक, रॉन्ग आपने आंसर दिए हैं ज़ीरो, मिस्ड आपने किया यानी कि आपने बिल्कुल एक भी क्वेश्चन मिस नहीं किया। चूँकि इस क्विज़ में एक ही आंसर था, सॉरी क्वेश्चन था, इसलिए आपने एक ही में पार्टिसिपेट पार्टिसिपेट किया, इसलिए यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन आपने मिस नहीं किया। और समय आपको कितना लगा वो समय भी यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। यहाँ पर ये दिखा रहा है second place out of three, यानी कि आपका सेकंड प्लेस है जो तीन लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। You scored higher than fifty percent of people who took this question. आपने क्या स्कोर किया है, फिफ्टी परसेंट लोगों से ज़्यादा आपने स्कोर किया है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें नहीं देखना है, बस आप ये देखिए आपका आप आप आपको जो आपने जो ये क्विज़ में पार्टिसिपेट किया है उसका आंसर आपका सही आया है कि नहीं, दैट्स इट. तो इस तरीके से आप समझ गए होंगे कि क्विज़ में किस तरीके से पार्टिसिपेट करता है कर करते हैं। तो हम इसी तरीके से हर क्विज़ में पार्टिसिपेट करेंगे और इन प्रश्नों का उत्तर हम आसानी से दे पाएंगे। तो चलिए अब आपको समझ में आ गया होगा कि पार्टिसिपेट kaise करते हैं।
अब हम ये देखेंगे कि कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि मान लीजिए कि अगर मैंने गलत उत्तर दिया तो हमें kaise पता चलेगा, या हमने आ, सही आंसर दिया है ये हमें kaise पता चलेगा। तो हम इसी जो क्विज़ है उसको हम देखेंगे कि मान लीजिए हम अभी सब लोग जानते हैं कि रामनाथ कोविंद, हमने जैसे आंसर दिया था कि अभी जो करंट प्रेसिडेंट हैं वो रामनाथ कोविंद हैं, ठीक है। अब हम एक कोशिश करते हैं कि हम एक गलत आंसर देते हैं। मान लीजिए कि हम लोग आंसर देते हैं ये अब्दुल कलाम, जो कि गलत है, हम उस पर क्लिक करते हैं तो देखिए इस पर आ गया है, क्या आ गया है कि आपने जो आंसर दिया है वो रॉन्ग है, ठीक है, और आपने आंसर दिया है जो रॉन्ग है, और यहाँ पे देखिए और क्रॉस भी लगा हुआ है, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं इसमें क्रॉस आ रहा है, क्रॉस आ रहा है यानी कि ये गलत है, और जिस पे ये राइट ब्लू राइट बना आ रहा है ये सही आंसर है। और ये जो हंड्रेड परसेंट यानी कि लोगों ने, कितने लोगों ने आंसर वो दिया है, वो प्रतिशत जो दिखा रहा है वो उसका प्रतिशत दिखा रहा है। तो आपको प्रतिशत नहीं देखना है, आपको सिर्फ ये देखना है कि ब्लू राइट किस पर आ रहा है। जिस पर ये ब्लू राइट आएगा वही उस प्रश्न का सही उत्तर है, और जिस पर ये रेड ब्लैक रेड क्रॉस आएगा उसका मतलब है कि ये गलत उत्तर है। तो इस तरीके से आप समझ पाएंगे कि इसका उत्तर सही कौन सा है, यानी कि आंसर कौन सा सही है।